नवश्कार प्यारे बच्चों स्वागत आपका हमारे चैनल दा एडुमेट पर बच्चों आज इस वीडियो में हम जानेंगे के अवसर एप पर जो सैट जुलाई के एक्जाम होने हैं उसमें बच्चे किस प्रकार भाग लें बच्चों ये सैट एक्जाम आप सभी के लिए बहुत जरूरी है तो सभी बच्चे टाइम रहते इसमें भाग जरूर लें हर कक्षा के लिए हर एक्जाम के लिए यहां टाइम लिमिट सेट की गई है इस सेट एक्जाम में आप सुबह पांच बज़े से लेकर और रात बारा बज़े तक किसी भी टाइम आप अपना टेस्ट कर सकते हैं लेकिन कोशिश करें आप जल्दी से जल्दी करें इसे और जिस बच्चे की अवसर एप डाउनलोड़िड है लेकिन अपडेट नहीं है तो अपनी अपडेट भी कर लें अवसर एप को डाउनलोड करने की और उसमें लोगिन करने से संबन्दित वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं लोगिन करने के लिए जो वीडियो है उसका लिंक यहां डिस्क्रिप्शन में दिया गया है जिस भी बच्चे को लोगिन से संबन्दित जानकारी चाहिए वो उसे देखें बच्चो आफसर एप डाउनलोड और अपडेट करने के बाद आप अपने मुबाइल पर आफसर एप खोलें यहां आप देख सकते हैं आफसर एप लेफ्ट साइड बोटम कोर्नर वर आईए इस आफसर एप को ओपन करें ओपन करने के बाद बच्चो आप यहां नाम देख सकते हैं नाजिम जो की थर्ड क्लास का एक स्टूडेंट है तो इसका अलवड़ी लोगिन हो रखा है इसकी आफसर एप भी अपडेटिड है तो आप सभी अपना लोगिन कर लें लोगिन करने के बाद आप नाम की नीचे देख सकते हैं एक बटन है एक्टिव सर्वे और ठीक उसी के नीचे यहां आपास चार ओप्षन है वीकली लर्निंग शिडियूल प्रैक्टिस एंड असेस्मेंट्स वीडियोज लर्निंग मेटेरियल बच्चो अगर आपको सैट परिक्षा में भाग लेना है तो बिना सोचे समझे आप सेकिंड वाले ओप्षन प्रैक्टिस एंड असेस्मेंट्स को क्लिक करें क्लिक करने के बाद यहां उपर आप देखेंगे मेगा सर्वे इंगलिश जोईफुल सैटरेडेग, हिंदी, मैथ, इवियस, एंड जनरल तो जिस भी सबजेक्ट का आपका एक्जाम है फोर एक्जामपल आज एक्जाम है थर्ड क्लास का हिंदी और मैथ तो हिंदी वाले सेक्शन पर जाएं यहां आप देख सकते हैं हिंदी इसे क्लिक करें क्लिक करने के बाद यहां लास्ट में आप देखेंगे सैट वन जुलाई अगस्ट 2021 तो सैट वन जुलाई अगस्ट पर यहां क्लिक करें क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहां हमारे पास ओप्शन है स्टार्ट क्विज तो अब हमें स्टार्ट क्विज पर क्लिक करना है जैसे ही आप स्टार्ट क्विज पर क्लिक करेंगे यहां आप देख सकते हैं आपका जो टेस्ट है वो स्टार्ट हो चुका है इस टेस्ट में हमारे पास यहां 20 Multiple Choice Question याने बहु विकल्पिय प्रशन दिये गए हैं जिसमें हर कोस्टिन के चार-चार विकल्प हैं और आपको उन चारों विकल्पों में से एक सही विकल्प चुनना है बच्चों याद रहे सभी प्रशन करने जरूरी है अगर आपको इस प्रशन छोड़ते हैं तो आपका जो टेस्ट है वो समिट नहीं होगा तो सभी बच्चे एक से लेकर और 20 तक सारे कोस्टिन करें जैसे ही आप ये 20 कोस्टिन पूरे कर लेंगे आपको एक confirmation देनी है यहां इस पर टिक करें टिक करने के बाद नीचे हमारे पास option आगया Submit Assessment तो हंत में सभी बच्चे इस Submit Assessment पर क्लिक करें Submit Assessment पर क्लिक करते ही आपका जो टेस्ट है वो Submit हो जाएगा बैक जाने के बाद आपका जो दूसरा subject है उस पर क्लिक करें click करने के बाद ठीक उसी परकार यहाँ भी नीचे दिया गया है set one exam इस पर click करने के बाद यहाँ start quiz करें और इसे भी same उसी procedure से प्रोसीड करें तो बच्चे यह थी आपकी set exam देने की परक़िया आशा करता हूँ आप सभी को यह समझा आ गई होगी अगर आपको यह समझ नहीं आई है तो इस वीडियो को दोबारा देखें या कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं इस वीडियो को लाइक तता शेयर करें और ऐसी ही महत बून एजुकेशनल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यू